हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज है हमारा English spoken का इलेवेंथ डे। तो आज हम ऐसा स्ट्रक्चर करने वाले हैं जो हम डेली बोलचाल में यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, यार तुम्हें तो मुझे मूर्ख बनाना ही आता है, तुम्हें तो केवल झूठ बोलना ही आता है, तुम्हें तो केवल लड़ाई करनी आती है। ऐसे सेंटेंस को हम कैसे English में बनाएंगे और बोलेंगे, आज इस वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं। इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। नो how to, इसका मीनिंग होता है जानते हैं या आता है। ये हमें क्या बताता है कि एबिलिटी, स्किल या टैलेंट। क्या बताता है? नो how to, ठीक है। इसका पहले हम स्ट्रक्चर देखेंगे, उसके बाद एग्जाम्पल से समझेंगे अच्छे से, ठीक है। पहले सिंपल सेंटेंस में हम कैसे बनाएंगे, subject know knows how to, verb की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट, यानी कि कोई भी अदर वर्ड हो जाए। तो सब्जेक्ट कार्य को करने वाला। अब इसमें नोज क्यों लगाया? क्योंकि जो नोज होगा वो ही सी it के साथ लगेगा, ही सी it के साथ सिंगुलर के साथ नो लगेगा, नोज लगेगा और वरना नो लगेगा, ठीक है। नेगेटिव कैसे बनेगा? सब्जेक्ट do does not, यानी do not does not, know how to verb की फर्स्ट फॉर्म और अदर वर्ड। नेगेटिव नहीं के फॉर्म में, जैसे मुझे पढ़ाना नहीं आता है तो I don't, क्या लगाएंगे फिर, नो how to read या टीच या कुछ भी जो मुझे नहीं आता है, ठीक है। या मुझे वहाँ जाना नहीं आता, मुझे या खाना नहीं आता, मुझे पीना नहीं आता या नहीं जानता, ठीक है। इंटेरोगेटिव में do does आगे आ जाएगा, जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो आगे आ जाती है। Subject know how to verb की फर्स्ट फॉर्म और अदर वर्ड। फिर आगे इसको एग्जाम्पल से अच्छे से सीखेंगे, पहले आप स्ट्रक्चर देख लीजिएगा। इंटेरोगेटिव नेगेटिव होता है कि do does के साथ नोट भी लगे, यानी कि नहीं की फॉर्म में भी आए। Subject know how to verb की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। अब आता है हमारा W H family word interrogative, यानी कि डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड भी आएगा, do does आएगा, subject know how to verb की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। अब हम इन सबको, इन स्ट्रक्चर को हमने देखा कितना इजी है। अब हम कैसे अप्लाई करेंगे सेंटेंस में ये देखते हैं। जैसे मैंने एक एग्जांपल लिया है, मुझे कार चलानी आती है। धीरे धीरे सीखेंगे, ध्यान से सीखना। मुझे का क्या आता है? आई। स्ट्रक्चर मैंने क्या दिया, सिंपल सेंटेंस से आई के बाद आई के साथ क्या लगेगा, नो, फिर how to, car चलाना क्या होता है, ड्राइव आ कार। बन गया इजी से सेंटेंस। अब इसको हम नेगेटिव में भी बनाएंगे तो आई के साथ डू लगता है, I don't know how to drive a car. मुझे कार चलानी नहीं आती या मैं कार चलाना नहीं जानता। अब हम इंटेरोगेटिव बनाएंगे तो do does आगे आ जाएगा। Do I know how to drive a car. ऐसे ही हम इंटेरोगेटिव बनाएंगे, नेगेटिव इंटेरोगेटिव बनाएंगे। ठीक है, मैंने आपको ये बना के दिखाया। ऐसे हम लाखों सेंटेंस बना सकते हैं जो हम डेली बोलचाल में यूज करते हैं करते हैं और ज़्यादा सेंटेंसों की प्रैक्टिस ताकि आपको अच्छे से ये आ जाए। तो हम एग्जाम्पल के द्वारा अच्छे से समझेंगे। ठीक है, तो पहला है हमारा, वह मूर्ख बनाना जानता है या उसे मूर्ख बनाना आता है। जैसे हम आम बोलचाल में कहते हैं केवल तुम्हें तो यार मूर्ख बनाना ही आता है, तुम तो दूसरों को मूर्ख बनाते हो, ठीक है, या तुम तो पागल बना रहे हो, ऐसे बोलते हैं ना सेंटेंस हम। तो उनको हम कैसे English में बोलेंगे वो सीखने वाले हैं अब। वह ही, ही सिंगुलर नंबर है तो knows how to make a fool. ठीक है, नेक्स्ट है तुम्हें केवल झूठ बोलना आता है या तुम तो केवल झूठ बोलना जानते हो, तुम तो केवल झूठ बोलना जानते हो, तुम तो हमेशा झूठ ही बोलते हो। तो इसको कैसे बनाएंगे? यू, अब जहां केवल आ जाए, केवल का मीनिंग क्या होता है? ओनली। ठीक है, अब जो ओनली है हम उसको सब्जेक्ट के बाद भी लगा सकते हैं और उसको सब्जेक्ट के यानी सॉरी सेंटेंस के लास्ट में भी लगा सकते हैं। आपको जैसे अच्छा लगे वैसे लगा लीजिएगा। You only now know how to tell a lie. झूठ बोलना क्या होता है? Tell a lie. Next है हमारा, तुम केवल अंग्रेजी पढ़ना जानते हैं बोलना नहीं। कई बार कहते हैं ना कि तुम्हें तो केवल अंग्रेजी पढ़ना आता है और बोलना नहीं आता, उसे तो केवल खाना बनाना आता है, वो सब्जी काटनी नहीं आती, उसे तो केवल नहाना आता है, बाहर जाना नहीं आता। कुछ भी बना सकते हैं हम, ऐसे लाखों सेंटेंस हम बना सकते हैं जो डेली हम बोलचाल में यूज करते हैं। ठीक है, you only know how to speak English not, जाना पढ़ना होता है ना तो read, read English not speak.
ठीक है, यानी कि आप केवल English पढ़ना जानते हो, बोलना नहीं जानते। नेक्स्ट है हमें, तुम्हें केवल समय बर्बाद करना आता है। कई बार बोलते हैं ना कि बच्चे पढ़ते नहीं तो बोलते हैं हम कि तुम्हें तो केवल अपना समय बर्बाद करना आता है। तो कैसे बनाएंगे इसको? You only know how to waste time, और अपना टाइम हो तो वेस्ट your time. ठीक है, अब ये सेंटेंस हमने बनाए, ये डेली हम बोलचाल में यूज करते हैं, ऐसे ही तो सेंटेंस यूज करते हैं, ऐसे ही सेंटेंस हम धीरे-धीरे बनाना सीखेंगे और अपनी कन्वर्सेशन को अच्छा इम्प्रूव करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और हेल्पफुल रही हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ऐसे ही इजी वे में मैं डेली बोलचाल के सेंटेंस के स्ट्रक्चर आपको देती रहूं। और नई वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए राधे राधे।